हेलो गाइस कैसे हैं आप मैं हूँ आमर और आगया हूँ फिर से एक नया वीडियो लेकर आज का ये वीडियो मेंली टीचर्स के लिए है ऐसे टीचर्स जो लॉकडाउन के विज़े से अपने घरों पे हैं और अपने स्टुडेंट्स को ऑनलाइन बैसेस पर पढ़ाना पात चाहते हैं लेकिन प्रॉब्लम ही है उनके पास कोई डिजिटल बोर्ड नहीं है जिसका वो यूज करके पढ़ाएं या फिर वो ब्लैक बोर्ड या वाइट बोर्ड भी नहीं लेके आए उनके घरों पे नहीं है लेकिन वो अपने मोबाइल स्क्रीन को मोबाइल फोन को यूज करना चाहते हैं वाइट बोर्ड की तरीके तो आज की इस वीडियो को लास तक देखिए आज की इस वीडियो में मैं आपको एक प्रॉपर तरीका बताऊंगा अगर आप इस वीडियो को लास तक देखेंगे तो आपको वाइट बोर्ड या ब्लैक बोर्ड की ज़रूद नहीं पड़ेगी और या फिर आप अगर दिमाग में ये भी ला रहे हैं कि आगे चलके आप एक डिजिटल बोर्ड परचेस करने का प्लान कर रहे हैं तो आज की इस वीडियो को पुरा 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 लास तक देखेंगे आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपको इन में से ना ही ब्लैक बोर्ड ना ही वाइट बोर्ड और ना ही आपको स्मार्ट बोर्ड या डिजिटल बोर्ड खरीदने के ज़रत पड़ेगे आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा मोबाइल फोन से ही आप ये सारे के सारे कारे कैसे कर सकते हैं तो ज्यादा टामना वेस्ट करते हुए चलिए करते हैं अपना वीडियो स्टार्ट और देखते हैं कैसे हम एक स्मार्ट वेपी टीचिंग कर सकते हैं तो गाइस पहले में आपको यह बता देता हूँ मेरे दो चैनल से एक तो यह जिसमे मैं आपको टेक्निकल वीडियो जालता हूँ और एक मैं अलड़ी एक इंग्लिस टेनर भी हूँ वेराई यूस्ट टीच हाव दू स्पीक इंग्लिश अगर आप इंग्लिश बूलना सीखन हैं तो एक मेरा और चैनल है एस ग्रूप ऑनलाइन क्लासस के नाम से जिसमें मैं इंग्लिश स्पीकिंग की वीडियो जालता हूँ लिंक डिस्क्रिप्शन में है आप जाके वहां से चेक आउट कर लिजे वहां पर मैंने अपने मुबाल फोन का यूज किया है एक डिश्ट हाना चाहते है यह सिर्फ आप सिर्फ यह चाहते हैं कि स्टूडेंट्स को सिर्फ बोर्ट दिखे आपकी फिजीक की आपकी बोड़ी की देखने की कोई ज़रूरत नहीं है तो दोनों के लिए थोड़ा अलग-अलग methods है अगर आप चाहते हो कि आपकी बोड़ी भी दिखे आपकी physical appearance रहे उसमें तो उसके लिए फिर आपको दो mobile phones की जरुत पड़ेगी एक वो जिसमें आप camera का काम करेंगे जिसमें आप अपने आपको record करेंगे और दियुसरा वो जो whiteboard का काम करेंगे हाला कि दोनों को एक साथ आप merge करके रख लेंगे तो आदी screen से भी कम space मिलेगा आपको वहां पर आप जो भी बोल रहा हो वो बोलते रहोगे वैसे और बगल में जो board बना होगा वहां पर वो सारे चीज़ें लिखती रहेंगे तो उसके लिए आपको दो application की जरुद पड़ेगी number one wps office almost यह हर एक mobile phone पे अगर आप smartphone user हो तो आपके mobile phone पे यह होगा भले ही आप तक नोटिस ना किया हो लेकिन आपको इसको अपडेट कर लेना है अगर आप इसे बैटर वे पर यूज़ करना चाहते है तो प्ले स्टोर पर जाए डब्लू पीज़ टाप करिए सर्च जिलस में आ जाएगा सर्च जिलस पर आन प्ले स्टोर पर नहीं मिलेगा तो link description में दे दे रहा हुँ है आपको वहां से जा कि आप इसको डाउनलोड कर लेंगे हालकि restrictions है रहेंगे अगर आप दी स्क्रीन रिकॉडर के फ्री वर्जन को डाउनलोड करेंगे तो फ्री वर्जन पे आपको थोड़ी सी कम features मिलेंगे औ उसके लिए थोड़ा बहुत पैसा देना पड़ेगा आप परिशान मत हुई अपने थोड़ा सा वेट करें अगले वीडियो में आपको बता दूँगा कैसे आप डियो स्क्रीन रिकॉर्डर के प्रीमियम वर्जन को यूज कर सकते हो बिना पैसा पे किये हुए उसके लिए ज अगर आपको MS PowerPoint का थोड़ा बहुत ग्यान है अगर है तो आप PowerPoint का यूज करेंगे WPS में ही जाएक आप PowerPoint ऑपन करेंगे और अच्छे से स्लाइडिंग बनाएंगे ठीक है अगर आप सब कुछ अपने हाथ से लिखना चाहते हो पढ़ाते समय तो पिर उसके लिए आपको एक touch pen और purchase करना पड़ेगा touch pen आप purchase कर लेंगे इससे क्या होगा touch pen से आप जैसे स्क्रीन पर जैसे भी जो कुछ लिखेंगे वह वैसे आपको वहाँ पर लिखता तो लिखते समय आप screen recorder करके रखेंगे और आप सारा कुछ लिखते चले जाएगा और वह properly काम करेगा लेकिन अगर आप नहीं आपके पास अभी touch pen नहीं है तो क्या कर सकते हैं आप सारा का सारा पहले से बना लीजिए जिब आप class आपके start होगी स्टाइडिंग के टाइम पर आपके पास पहले से वह सारे के सारे स्लाइट सो पर बने हुए होंगे जितना अच्छे से आप डिजाइन करेंगे उत्ता ही अच्छे से presentation हो पाएगा आपका चुकि टीचिंग में प्रकार का presentation है तो आप नोट्स को आप presentation में convert कर लीजिए आपको यहां पर साइड में दिख रहा है आपको करना क्या है आपको इस आइकन पर हैट करना है यह आप पर ब्रीच इस के और ब अपने screen किसी के साथ share कर रहा हो audio के साथ screen sharing है audio के साथ उनके लिए आपको दो चीज़े जरुवत है WPS and second one is DO screen recorder इन दोनों को इस्तमाल करके आप अच्छे से चीज़े कर पाऊगे ठीक है अब हम use कैसे करेंगे अगर आपको इसका problem है तो इसके लिए फिर मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा डियू screen recorder यूज़ करना एंशोर आप यूज़ कर सकते हैं इतना कोई difficult नहीं है तो आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही वीडियो पसंद आए से लाइक करें अपने friends के साथ share करें अगर आप मारे चैनल प फिर से मिलेंगे नए वीडियो में एक लेटर के साथ तब तक अपना खुब सरा खाल लगें बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइब